हेलो एवरीबडी वेलकम तो एवरेस कोचिंग इंस्टिटूट टोड़ेए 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 विल दिसकाइस क्लास 11 अकाउंट्स पेटा उसमें जो चाप्टर आपका बेसे अफ अपका बेसे अफ अपकोंटिंग तो उस चाप्टर में जो तू बेसे जैंक एपकाउ प्रफुरा में तो हम इस वीडियो में चाफ पेशिज अफ अकाउंटिंग जो है वृ डिस्कस करेंगे एँदर के तो छलो शरू करते हैं अब सबसे पहले हम कर रहे हैं cash paces of accounting तो जब हमने cash paces of accounting हमने discuss करना है तो सबसे पहले हमें उस चीज का मतलब भी पता होना चाहिए कि what do we mean by the cash paces of accounting right so cash paces होता क्या अब सबसे पहले बेट आप यह चीज समझ लो कि यह चीज है क्या cash paces क्या होता cash paces refers to an accounting system that recognizes revenues and expenses at the time when cash is received or paid out क्या कहना चाहता है वो cash paces आपका accounting में ऐसा basis है जिसके बीच में हम accounting में transactions को record करते हैं अब यह यह बताता है हमें cash paces हमने कब record करने cash paces of accounting हमें कहता है कि जब अमर को cash मिल जाएगा या हम pay कर देंगे उस time हम जो है वो transaction को record करेंगे for example अगर हमने कोई cash sale की है right cash sale की है और जब हमर को cash मिल गए हमने तभी record कर देना है अगर हमें उस time cash नहीं मिल रहा है तो जिस time हमर को cash मिलेगा उस time हम उसको record करेंगे हम पहले transaction को record नहीं करेंगे इस इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि in other words there must be in flow and outflow of cash means cash आपका या आपका आ रहा है या जा रहा है जब आपका आ रहा है या जा रहा है उस case में आप उस transaction को record करेंगे cash basis of accounting में जैसे for example उसने मैंने आपको पताया है कि एक company of a company used cash basis of accounting and sold 10,000 of inventory to customers the transaction would not be recorded until a company receives the money वो क्या कह रहा है कि मालो एक कोई company है उसने cash basis of accounting जो फॉलो करती है उस case में क्या होगा उसे 10,000 rupees की inventory जो मलब समान जो है वो customer को बेचा है अब वो transaction तब तक record नहीं की जाएगी जब तक वो company उससे पैसा receive नहीं कर लेगी ठीके यह मैंने आपको simple से example पता ही है आगे मैं आपको इसको properly भी एक और example से समझाओंगी ठीके आप जिसे जो आपकी non-profit organizations है यह जैसे को charitable institutions है यह आपके schools है जहापे आप पढ़ते हो यह आप clubs है जो non-profit है जिनका social welfare is a purpose है कोई उनका profit कमाने की कोई उनका motive नहीं है वो के वो ऐसे organizations हैं जो आपके यह cash basis of accounting को use करती है ठीक है अब बात आती है कि मैं आपको बोला था कि मैं आपको इसको एक example से समझाओंगी तो इसक small business for which he sent an invoice to the customer on Monday but he does not receive the billing amount till Friday so the income is recorded against Friday's date in the accounting book he includes the sales done only when the payment is received in cash वो क्या कहा रहा है कि राजू है और राजू का एक छोटा सा business वो करता है जिसके लिए उसके customer ने उससे समान मांगा खरीदा उससे समान बेजा और उसने अपने invoice दिया हम एक bill बनाके रहते हैं ना तो राजू ने अपने customer को Monday को bill बनाके भेजा invoice भेजी पर वो जो invoice उसने बेजी है उसके record में in return में उसने उसे कोई भी जितना amount उसने भेजा था उतने amount के से payment रिसीव नहीं की Friday तक so इसका मतलब क्या है जो हम income जो हम record करेंगे वह हम Friday की date को उसके counting books में record करेंगे ठीक है वह कहता है कि सेल्स तभी होगी जब उसको पेमेंट जो कैश में रिसीव होगी यह देखो यह जो चीज है मैंने यह आपको एक उससे यह पिक से समझाया है यह राजू है राजू ने इन्वाइस सेंड की यह कस्टमर को मंडे को और उसके बाद में राजू ड़स नौ हुए तो उसकी रिकॉर्डिंग नहीं करेगा जब उसको पेमेंट रिसीव होगी उस डेट को रिकॉर्डिंग करेगा ठीक है राजू ड़स नौट इंक्लूड सेल्स अंटिल अल्लेस पेमेंट इसीव दिन कैश ठीक है बिटा क्लियर हो गया तो चलो अब हम आगे रेखते इनके फीचर के आज पीसिट के वहरे क्या किया फीचर्श है क्यों किश्या सब्सक्राइब करनी है हमने कोई द्हारी पर काम करte है तो हमने इसको देखना ही नहीं यह जब वह पैसा देगा यह वह पैसा लेगा इस तेंग हम रिकॉर्ड करेंगे ठीक है दूसरा वह कहता है इत मेंली फोकुसेश ओन एक्सपेंस एंड़ेवनईू यह जो कैश पेसिस ऑफ अपकाउंटिंग यह जाधा हमारे एक्सपेंस के ओपर फोकुस करता है जाधा ध्यार एक्सपेंस के ओपर देते हैं और यहां पर कोई हमारी मैचिंग नहीं होती है झाले हैं तो वो उस चीज के पर ज्चान दीक्ति है सब्सक्रीज में वह हुआ है तीके न कह Cake रिकपार्ट वह काश मैंत ऑने अपस आई है कि यहां तर्ब ही देखनी अहरे नहीं देख नहीत थेखते इसमांध में sthrp follow होती है double entry system follow नहीं होती है इसलिए यह है आप मरे cash basis के features right अब हम देखते हैं कि advantages क्या है कि क्या क्या इनके फाइदे है cash basis of accounting तो इसके देखो जो पहला advantage के people with very little or no knowledge of finance and accounting can easily understand it because it is a single entry system and simple क्योंकि यह एक जो system ऐसा है cash basis of funding बहुत ही simple है जो हमने features में किया था और यह single entry system बे बेस्ट है तो इसलिए जिन लोगों को ज्यादा नौलग कोई layman है जिसको knowledge नहीं है ज्यादा finance की accounting यह बहुत थोड़ी knowledge है वो भी इसको समझ जाएगा ठीक है and this system's implementation आपकी do not require the services of trained accountant on bookkeeper इसमें कोई skills ज्यादा नहीं चाहिए आपको कोई trained accountant यह आपको कोई bookkeeper जिसको proper knowledge वो आपको नहीं चाहिए right simple accounting software is sufficient simple accounting system को यह वो मरा इस पर काम कर जाएगा कि जैको यह लगा लो आप notebook या easy spreadsheet है उसके बीच में आपका cash basis क्योंकि single entry system पर होता है वो आपका easily maintain हो जाएगा ठीक है next work care a company can determine how much actual cash it has given at any point because it tracks the cash in flow and outflow अगर आप मालो at a time at any time you want to know कि आपकी company ने कितना cash आया है कितना cash गया है तो यह जो method है यह जो system of accounting है यह आपको easily पता देगा क्योंकि इसे करना ही dealing जो है cash basis पर जब cash आया जब cash गया तब recording करना है ठीक है then companies can accelerate payments to lower their taxable profits and postpone their paying taxes as a result अब जो companies है वो जब पैसा आ रहा है तब वो दिखाएंगे और जब पैसा जा रहा है तब दिखाएंगे इस case में क्या होता है कि जो taxable profit है वो कम show कर सकते हैं क्योंकि उन्हां दिखा रहे रहे हैं कि मैं पर cash ही नहीं आया तो आप tax किसके ओपर लगा होगे वो इसलिए अपने जो tax को है easy आगे आगे पोस्पॉन कर सकते हैं द्वांटेज़ या मैरिट्स ऑफ cash basis of accounting अब हम बात करेंगे disadvantages कि कौन कौन से हमारी disadvantages हैं जिनका फाइदा नहीं है हर एक चीज़ के अगर मैरिट होते हैं दी मैरिट भी होती है ना तो इसकी हमने दी मैरिट देखते हैं पहला वह कह रहा है since the timings of cash flows do not provide the right time of changes in the business financial condition it gives us less accurate results क्योंकि less accurate result देता है क्यों क्योंकि जब cash आया है जब cash किया है जब वही बताएगा यह exact time मतलब जब आपकी transaction हुए वह नहीं यह बात करता है जब आपके पास cash आया है cash किया है उस time की बात करता है इसलिए it gives less accurate results right secondly by not cashing by not cashing checks that have been received or by altering the due dates for its liabilities this type of funding can be manipulated manipulated to easily होगा वीटा क्योंकि इसमें चेक तो हम लें नहीं रहे हैं अगर कोई उधारी का काम तो इसमें करनी नहीं रहे है जिसमें आपके checks आ गए या bills usable या bills payable तो हमने लेना ही नहीं नहीं है वह जिस दिन हमारी payment आई या payment जाएगी हमने सरफ उस दिन का track लेना है ठीक है next वह कह रहा है सिंस इस मैथाइड प्रड्यूस एक्यूरेट फाइनशल स्टेटमेंट्स लेंडर्स अर्लेक्टन टू एक्सेंट्रेट टू कामपनी इसमें क्लियर पिक्टर नहीं के लिए एक दम से नहीं मानेगा तो इसलिए क्या होता है इसलिए आपकी जो इसमें आपको क्रेडिट लेरा थोड़ा जो है वह मुश्किल हो जाता है देन कम्स फाइनेशल स्टेटमेंट जो हम प्रिपेर करते हैं यह जो इसमें के सिंगल सिस्टम है तो यह और्डिटिंग के लिए और्डिटर जो इसको सब जल्दी जल्दी नहीं पकड़ते हैं क्योंकि जो आपक लिए वाला सिस्टम वह फर्म में जो है जो अकाउटिंग सिस्टम के जो रिजाल्स है वह तक्रीबन इनकुरिट आते क्योंकि मर गों सही पिक्चर ही नहीं पता चलती है आदे जो हमारी इस में जादा होती है आदे हमारे डिकॉर्ड जिसमें प्रॉपर सही नहीं आते है राइट सो यह हमारी थी डी मैरेट्स ऑफ कैश अकाउंटिंग सस्टम अब हम बात करेंगे एक मैं आपको एक्जाम्पल से समझाऊंगी कैसे इसमें इंकम कैलकुलेट करते ह इसके लिए देखो एक हमने एक्जाम्पल यह यही मैं एक्जाम्पल आपको जो पर एक्रूल सिस्टम में करवाएंगे इसी एक्जाम्पल से आपको उसमें इंकम निकालने सिखाऊंगी ठीक है आभी हम राम की इंकम कैलकुलेट कर रहे हैं यूजिंग कैश पेसिस अफ अ एक्सपेंस इस नौट येट पेजो हम एप्स और येट जो हमने उसमें अभी प्याहिए वह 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 20,000 है इंकम रिशीव 24 थाज़न देखने और आप यह देखो सबसे पहले हमने रेविन्यु देखने है रेवन्यू क्या है income receive two lakh forty thousand right तो expenses कितने जो हमरे पास receive आ चुके है हमने वो ही लिखने है इसके बिए कुछ नहीं हमने करना है कि हमने इसमें क्योंकि आ चुके है कोई इसमें ये तो है निकि हमरे पास अभी आने है advance में भी हमने receive कर लिए तो भी हम इसमें income में डाल देंगे now comes expenses expenses को हमने one lakh sixty thousand हमने receive के जो हमने पहले पेप कर दिए वो भी हम ले लेंगे ठीकिए अब उसने बोला कि net income या profit हमने निकानला cash basis पे उसमें कि हम मैंने income received us को A का नाम दिया और expenses paid us को B का नाम दिये तो अगर income इसे expenses को minus कर देंगे then we will receive the net income that is two lakh forty thousand minus one lakh sixty thousand that comes out to be 80,000 rupees so इस case में हमने net income कितना है या हमारी profit cash basis के साब चे कितना हैगा 80,000 ठीक है so this is all about today's video if you find any difficulty you are most welcome to give your feedback in the comment box thanks for watching